Hello students, so welcome to the channel learnerbegyaan. So बेटा आज हम सेशन टू पढ़ेंगे DigitalDocumentation में imagesinadocument. तो बेटा इसमें आपको पढ़ना ये है कि आप इंसर्ट कैसे कर सकते हैं इमेजेस को, आप ग्राफिक्स को कैसे लगा सकते हैं तरह तरह के रिसोर्सेज से, उनको मॉडिफाई कैसे कर सकते हैं, उनको ग्रुप में कैसे कर सकते हैं, ग्रुपिंग कर सकते हैं उनकी, उनकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो inserting images and graphics from various sources, आपका जो दो तरह के आपको ग्राफिक्स प्रोवाइड करता है ओपन ऑफिस ओ आर जी, जो कि आपके डॉक्यूमेंट्स को और भी ज़्यादा इन्हेंस करता है। पहला है आपका ड्राइंग ऑब्जेक्ट और दूसरा है आपका पिक्चर्स। जो आपके ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं बेटा, उसमें ऑटो शेप्स हैं, आपके कर्व्स हैं, लाइंस हैं, ग्राफिक्स हैं, ये सारी चीज़ों को वो अपने पास अब आपको प्रोवाइड करता है। ये आपकी लाइन हो गई, ये आप देख रहे हैं ये एरो है, ठीक है, ये आपके कर्व हैं, ये आपके ऐसे टाइप से ग्राफिक टेक्स्ट आर्ट आते हैं आपके, ये आपके बेटा ऑटो शेप्स हैं जिसमें आपका सर्कल है, काइट है, ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं आपके डिफरेंट डिफरेंट तरह के आपके कॉम्बिनेशंस ऑफ आपके शेप्स हैं, कॉम्प्लेक्स शेप्स हैं आपके ये। तो ड्राइंग टूल बार का आप यूज़ करते हैं अपने ऑब्जेक्ट्स को और भी ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए, उनके अंदर कलर्स, पैटर्न्स, बॉर्डर्स और इफ़ेक्ट्स डालने के लिए आप इसका यूज़ करते हैं। अब बेटा हम बात करते हैं पिक्चर्स की। पिक्चर्स आपके ग्राफिक्स होते हैं जो कि क्रिएटेड होते हैं किसी स्पेसिफिक प्रोग्राम से या किसी अदर फाइल से। इसके अंदर आपके मैप्स इंक्लूड हैं, आपकी स्कैंड पिक्चर्स हैं, जो जैसे आप पीडीएफ बनाते हैं तब स्कैनिंग करते हैं आप अपने पिक्चर्स की, फोटोग्राफ्स हैं, गैलरी पिक्चर्स हैं, मींस जो आप कैमरे से फ़ोटो लेंगे वो आपकी गैलरी में सेव होती है वो पिक्चर्स, आप उनको इन्हेंस कर सकते हो। वहाँ आपके ऑप्शंस हैं पिक्चर टूल बार पे, वहाँ पे आपके लिमिटेड नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं ड्राइंग टूल बार से और अपनी पिक्चर्स को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। आप ग्रुप, आप पिक्चर्स को अनग्रुप भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे दिखाया है, ये आपके माउंटेन्स हैं, ये ट्रीज़ हैं, ये हाउस हैं, तो आप अब इसको अनग्रुप कर सकते हैं, मीन्स इसको आप अलग बना सकते हैं, इसको अलग कर सकते हैं, माउंटेन्स को आप अलग कर सकते हैं। तो इसको एक डिफरेंट डिफरेंट, मतलब आपका ट्री इधर बन गया, आपका घर ऐसे बन गया, आपके माउंटेन्स ऐसे बन गए, तो आप उसने आपने फुल इमेज को, कंबाइंड इमेज को आपने डिफ्रेंशिएट कर दिया। तो ये भी चीज़ आपको प्रोवाइड करता है ओपन ऑफिस राइटर। अब बेटा हम बात कर स-, बात करते हैं इंसर्टिंग ऑटो शेप्स की। ओपन ऑफिस ओ आर जी जो राइटर होता है आपका, वो एक रेडीमेड सेट होता है ऑटो शेप्स का, रेडीमेड है उसमें आप जो भी चाहें वो डॉक्यूमेंट पे अपने अप्लाई कर सकते हैं। आप उनको रिसाइज़ कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, उनको फ्लिप कर सकते हैं, लेफ़्ट राइट जो भी आपको जैसा भी चाहिए, कलर्स कर सकते हैं। आप सारे शेप्स को कंबाइन भी कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको ऊपर बताया था एग्जाम्पल में, और उसको अनग्रुप भी कर सकते हैं। सर्कल्स, स्क्वायर्स और जितने भी कॉम्प्लेक्स आपके शेप्स हैं, कॉम्प्लेक्स शेप्स आपके मीन्स ये सारे ऑटो शेप्स, आप इन सारों को यूज़ कर सकते हैं।
कभी कभी बेटा ये प्रॉब्लम होती है कि आपका ड्राइंग टूल बार जो होता है वो विजिबल नहीं होता है, तो उसको एक्टिवेट कैसे आप करेंगे? आप शो ड्रॉ फंक्शन में जाएंगे जिसमें ऐसे करके आपका आइकन बना होगा, वहाँ पे आप वो आपके स्टैंडर्ड टूल बार पर प्रेजेंट होगा, उससे भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आप उससे ना एक्टिवेट कर पाएँ तो आप सेकंड ऑप्शन भी अप्लाई कर सकते हैं। आप व्यू में जाएंगे, फिर टूल बार्स में जाएंगे, फिर ड्राइंग में जाएंगे, तो वहाँ पे आपको पूरा टूल बार, ड्राइंग का टूल बार आपको पूरा वहाँ पे दिख जाएगा। अब बेटा जैसे आप देख सकते हो कि ये सारा आपका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है। इस पेज पे भी आपका पूरा प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है, ये भी आपका फुल प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है, सब कुछ आपका जो भी है वो आपका प्रैक्टिकल ही है। Theory you have to write in your own words, जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करोगे आप थ्योरी नहीं लिख पाओगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको लैपटॉप पे करके दिखाऊंगी कि ये बेसिकली हुई कैसे हैं सारी चीज़ें, and then your chapter is finished. अब बेटा जैसे आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरे पास ये पूरा ड्राइंग टूल बार मेरा ओपन है, ठीक है। कभी-कभी ये चीज़ आपकी ओपन नहीं रहती तो उस चीज़ के लिए मैंने आपको बताया, आप जब इसमें क्लिक करोगे कि आपका बना है, तो जैसे ही आप इसमें करोगे तो तुरंत ये आपको प्रॉपर्टी बॉक्स खुल के आ जाएगा। अगर ये चीज़ नहीं ओपन होती है आपके लैपटॉप में, आपके सिस्टम पे, तो आपके पास एक अनदर ऑप्शन भी है। आप व्यू में जाओगे, व्यू में जाने के बाद आप यहाँ पे देखोगे that you have an option of tool bar, ठीक है। टूल बार में जाने के बाद यू विल क्लिक ड्राइंग, ठीक है। तो ड्राइंग भी क्लिक करोगे तो ये आपका चीज़ ओपन होकर के यहाँ पे आ जाएगा। ये एक ऑप्शन है जो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बेटा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि डिफरेंट टाइप के आपके ये शेप्स प्रेजेंट हैं यहाँ पे, ठीक है। आपको ये दिख रहे होंगे स्टार है, आपका सर्कल है, जितने भी हैं आपके यहाँ पे सारे आपको शेप्स दिख रहे होंगे। तो आप इसको अप्लाई करके इसको आप रिसाइज भी कर सकते हो, कोई भी इसकी विड्थ हाइट जो भी रेशियोज़ हैं आप चेंज कर सकते हो। आपको उसको क्लिक करना है और उसको आपको स्क्रीन पे ड्रैग कर देना है and then your shape will come there, okay. जो भी आपको शेप चाहिए यहाँ से, जो भी आपको अप्लाई करना है, आप यहाँ पे उसको ड्रैग कर दोगे तो देख सकते हैं आप ये आपका शेप बन गया है यहाँ पे, ठीक है। अब आप इसकी विड्थ बड़ी कर सकते हैं, ठीक है, या आपको इसकी लेंथ बड़ी करनी है तो आप वो भी कर सकते हैं। जिस हिसाब से भी आपको चाहिए आप उसको ड्रैग एंड ड्रॉप के यूज़ से आप शिफ्ट एंड रोटेट या रिसाइज कर सकते हैं। बेटा ये नीचे जितने भी आपके शेप्स आ रहे हैं ये सारे, ये आपका ड्राइंग टूल बार है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे आपका एक लाइन शेप है, ये, ये आपका लाइन है, ठीक है। इससे आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए बेटा, ये आपकी ये लाइन ड्रॉ हो रही है, ठीक है। आप इसको आप एक्सटेंड भी कर सकते हो जितना आपको चाहिए, लंबी छोटी जितनी भी आपको लाइन चाहिए आप उसे एक्सटेंड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। बेटा आप लाइन का ही यूज़ करके एरो भी बना सकते हो। आपने यहाँ से लाइन लिया था, ये आपकी लाइन बनी यहाँ पे, ठीक है, ये आपकी लाइन बन गई बेटा। अब आप इस पर क्लिक करोगे जब, तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा लाइन का, आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास लाइन का ऑप्शन आ रहा है। लाइन के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, उसके बाद आप आओगे एरो स्टाइल में। एरो स्टाइल में आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है एरो का, ठीक है। आप एरो चूज़ करोगे जो भी एरो आपको चाहिए, आप यहाँ से भी देख भी सकते हो आपको जिस भी टाइप का एरो चाहिए। आपको स्मॉल एरो चाहिए स्मॉल लीजिए, सर्कल एरो चाहिए जो भी लीजिए, जैसे हमने सर्कल एरो लिया, ठीक है। उसके बाद हम ओके करेंगे एंड आप देखोगे कि ये आपकी लाइन वाली इमेज पे ये आपका सर्कल फॉर्म हो गया एरो में। तो इससे आप एरो अप्लाई कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। अब बेटा आप ड्राइंग टूल बार पे एक टी नाम का देख रहे होगे, ये आपका टेक्स्ट है, टेक्स्ट बॉक्स, इससे आप टेक्स्ट लिख सकते हैं, ठीक है। आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो भी है एक टेक्स्ट बॉक्स बन के आ जाएगा आपकी स्क्रीन पे। अब बेटा देखिए आपका टेक्स्ट बॉक्स कैसे कैसे अपीयर हो रहा है। यहाँ पे आपने टेक्स्ट चूज़ किया, टेक्स्ट चूज़ करने के बाद आपने ये देखिए आपका बॉक्स फॉर्म हो गया। अब यहाँ पे आप जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हो आप अपने बॉक्स में, ये आपका फॉर्म हो गया आपकी स्क्रीन पे। तो आप इजीली यहाँ पे अपने टेक्स्ट को फिल कर सकते हैं जो भी आप लिखना चाहें। ये देखिए बेटा आपका टेक्स्ट बॉक्स बना था, ये देखिए मैंने कुछ भी टाइप कर दिया यहाँ पे, कुछ भी आप रेंडमली टाइप कर दो व्हाट एवर, क्योंकि अभी आपका टेक्स्ट बॉक्स बन गया है, तो आप कुछ भी रेंडमली टाइप कर सकते हैं whatever you want to write. अब बेटा आप चेंज कर सकते हो लाइन के स्टाइल को भी और लाइन के कलर को भी ड्राइंग ऑब्जेक्ट में। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप कोई भी शेप यहाँ से चूज़ करिए। फॉर एग्जांपल हमने स्टार चूज़ किया, ठीक है, यहाँ पे हमने स्टार बनाया, ठीक है, ये स्टार बन गया हमारा, ठीक। स्टार यहाँ पे बनने के बाद आप जाओगे फॉर्मेट में, फॉर्मेट में जाने के बाद आप क्लिक करोगे ऑब्जेक्ट पे। ऑब्जेक्ट के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आएगा लाइन का, ठीक है। लाइन में जाने के बाद आप जो भी कलर यहाँ पे चूज़ करना चाहते हैं, जो आपका बॉर्डर है, आपके आप कितने सारे कलर्स हैं जो भी आप चूज़ करो, ठीक है। मैं चूज़ करती हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल ग्रीन, ठीक। और कॉन्टीन्यूस लाइन आप लेना चाहते हो या लाइन में डैश चाहिए आपको, फाइन डैश चाहिए, ऐसे टाइप से, और लाइन का स्टाइल भी ऐसे ही, and then you will click okay. तो अब आप देखोगे यहाँ आपके पूरे देखिए ग्रीन ग्रीन यहाँ पे पूरा डैश डैश हो गया है साइड में, ठीक है, आप ये देख रहे हो। तो ये सारी चीज़ें आप अप्लाई कर सकते हो, कलर कर सकते हो लाइन के स्टाइल में, ठीक है। अब बेटा आप इन शेप्स को कलर भी कर सकते हो, उसके लिए भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, आपको फिर से फॉर्मेट में जाना है। फॉर्मेट में जाने के बाद you will choose object. Object में जाने के बाद आप लाइन पे आओगे, ये चीज़ आप पहले कर रहे थे। अब आपको क्या करना है, फॉर्मेट में जाना है। फॉर्मेट में जाने के बाद ऑब्जेक्ट में आना है। ऑब्जेक्ट में आने के बाद आप एरिया में जाओगे, क्योंकि आपको फिल करनी है, कलर फिल करना है, तो आप एरिया चूज़ करोगे। अब यहाँ पे देखोगे कि आपके पास ऑप्शन आ रहा है अवेलेबल, इतने सारे डिफरेंट वेरिएंट्स हैं आपके कलर्स के, ठीक है, जो भी आप फिल करना चाहो, ठीक। फॉर एग्जांपल हमने ये कलर चूज़ किया, ठीक है, एंड then okay हमने क्लिक कर दिया, तो आप देख सकते हो आपके स्टार पे यहाँ पे कलर फिल हो गया। तो आप ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स को कलर भी फिल कर सकते हो, स्टाइल भी अप्लाई कर सकते हो, जो भी आप चाहो आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हो।
और बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कभी-कभी वाइवा में आपके टीचर पूछ भी लेते हैं, जैसे ही आप ड्राइंग ऑब्जेक्ट जब भी आप बनाओगे बनाओगे तुरंत सेलेक्ट करोगे तो आपका ऊपर आपका ड्राइंग ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ ओपन करके आ जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे आपकी ड्राइंग ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ पूरी खुल के आ गई। ग्रीन कलर जो आपने अप्लाई किया है चार्ट टेन का जो भी है, ये आपकी पूरी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे खुल के आ गई हैं। तो आप इससे ईजिली और भी जल्दी चीज़ों को अप्लाई कर सकते हो, चीज़ों को ग्रुप अनग्रुप भी कर सकते हो। तो ये आपके डिफरेंट वेरिएंट्स हैं। अब बेटा आप इसमें ग्राफिक टेक्स्ट आर्ट को भी इंसर्ट कर सकते हो। वो कैसे करोगे, आप नीचे ये ऑप्शन देख रहे होगे, नीचे यहाँ पे ए लिखा है, ठीक है, फॉन्ट गैलरी, इस पर आप क्लिक करोगे जब तो आपके सामने ये सारे इतने सारे फॉन्ट्स गैलरी खुल के आ जाएगी, जो भी आप फॉन्ट अप्लाई करना चाहो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने ये ब्लैक वन चूज़ किया, ठीक है, इसको चूज़ करने के बाद मैं ओके दबाऊंगी यहाँ पे, एंड then ये आपका पूरा सिस्टम पे बन करके आपका ये आ गया फॉन्ट वर्क, ठीक है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से भी चीज़ों को लिख सकते हो, आप अपने टेक्स्ट पे भी चीज़ों को अप्लाई कर सकते हो, जिस भी टेक्स्ट पे आप ऐसे टाइप का फॉन्ट अप्लाई करना चाहो, इट्स अप टू यू. अब जैसे बेटा आपको पिक्चर इंसर्ट करनी है फाइल से या गैलरी से, तो फाइल से आपको पिक्चर इंसर्ट करनी है तो आप इंसर्ट में जाओगे। इंसर्ट में जाने के बाद आप यहाँ देखोगे पिक्चर लिख करके आ रहा है और यहाँ पे आपकी फ्रॉम फाइल का ऑप्शन आ रहा है। आप अपनी फाइल से जा करके पिक्चर को सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपकी फाइल्स में पिक्चर सेव होंगी, ठीक है। ये आपके ऑप्शन हैं, ये देखिए विंडोज़ खुल के आ गई मेरी, ठीक है। अनदर ऑप्शन आपके पास ये है कि यहाँ पे आपको एक गैलरी टाइप का दिख रहा होगा, ये देखिए गैलरी लिखा भी है यहाँ पे। आप जब इस पर क्लिक करोगे इस आइकन पे, ठीक, तो आपका गैलरी, ये देखिए पूरी गैलरी यहाँ पे आपकी खुल के आ गई है। यहाँ पे देखिए एरोज़ हैं, ये आपके बैकग्राउंड्स में, ये देखिए आपके पास अनदर ऑप्शन है। बैकग्राउंड में आप जाएंगे तो ये देखिए आपके डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड्स खुल के आ गए हैं, जो भी आप अप्लाई करना चाहो। आप बुलेट्स में जाओगे तो ये देखिए आपके बुलेट्स बन करके आ गए हैं। मैंने आपको समझाया था डिफरेंट टाइप के बुलेट्स होते हैं, सर्कल में, डायमंड शेप्ड, स्टार में, जो भी आप कंप्यूटर्स पे आप क्लिक करोगे तो देखिए आपके सारे कंप्यूटर्स बन करके आ गए। डायग्राम्स पे क्लिक करोगे तो डायग्राम्स आपके बन के आ जाएंगे ऐसे, ठीक है। जो भी स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटी पे आप क्लिक करोगे तो ऐसे स्कूल्स की चीज़ें आ जाएंगी, वर्ड मैप आ जाएगा आपका, ठीक है। साउंड्स आ जाएंगे आपके, ये देखिए साउंड्स बना हुआ है, जैसे म्यूज़िक सुन रहा हो कोई। ट्रांसपोर्ट है आपका, ये देखिए ट्रांसपोर्ट में आपकी सारी चीज़ें आ गई, कार, बस, बाइक, जितनी भी चीज़ें सारी आ गई। तो ये सब चीज़ें ओपन ऑफिस राइटर खुद प्रोवाइड करता है, जो कि आप अप्लाई कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट्स पे। अब बेटे जैसे कभी-कभी हम लोग सारी चीज़ें अप्लाई कर लेते हैं प्रॉपर्टीज़ वगैरह अपनी ड्राइंग ऑब्जेक्ट में, इमेजेस में, बट फिर भी हमारा कुछ कॉन्ट्रास्ट है, ब्राइटनेस है, कलर मोड है या ब्लैक एंड वाइट है, जो भी चीज़ वाटर मार्क जो भी आ रहा है उसको ठीक करने के लिए हम देखेंगे ये प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन हमारे पास। हम प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के हमारे पास ऑप्शंस हैं। हम चीज़ों को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं, उनमें स्पेसिंग बढ़ा सकते हैं, उनमें इंडेंटेशन कर सकते हैं, लेफ्ट या राइट या डिक्रीज जो भी है।
ठीक है, उनकी ट्रांसपेरेंसी बढ़ा सकते हैं, और भी जितने भी अदर ऑप्शंस हैं you can apply over here. ठीक है, आप फॉन्ट का कलर चेंज कर सकते हो, आपके पास हाईलाइटर के लिए भी चीज़ें हैं, जो भी आप अप्लाई करो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपके पास अवेलेबल हैं। अब बेटा हम बात करते हैं हम पिक्चर को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं, रिसाइज़ कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, उसको क्रॉप कर सकते हैं, ये सब चीज़ें कैसे कर सकते हैं। तो हम इंसर्ट में गए, इंसर्ट में जाने के बाद हम पिक्चर्स में गए, पिक्चर्स में हमारा फ्रॉम फाइल ऑप्शन आने लगा। अब हम अपनी फाइल से कोई भी रैंडमली एक भी इमेज सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल बेटा हमने ये फूड की इमेज सेलेक्ट कर ली, ठीक है, और अब हम इसे जा कर के यहाँ पे ओपन कर देंगे तो ये हमारी फूड की इमेज यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। ठीक, अब अब हम इस इमेज को क्रॉप कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं, जो भी हम अप्लाई करना चाहें उसकी स्केलिंग बढ़ा सकते हैं, ब्राइटनेस, उसका कॉन्ट्रास्ट, जो भी बढ़ाना चाहें हम कर सकते हैं। अब आप देख रहे होगे यहाँ बगल में ऑप्शन आ रहा है ब्राइटनेस का, कॉन्ट्रास्ट का, उसका colour mode, transparency, position, height, तो ये सारी चीज़ें आप अप्लाई कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। ठीक है बेटा, फॉर एग्जांपल हमें जैसे पिक्चर को क्रॉप करना है, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, हम उसके बाद यहाँ पे जाएंगे पिक्चर्स में। पिक्चर्स में जाएंगे तो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे हमें दिख रहा है यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन लिखा है, हम क्रॉप पे जाएंगे। ठीक है, अब हमें जितने भी साइज़ की क्रॉपिंग करनी है, हमें लेफ़्ट से कुछ क्रॉप करना है तो हम यहाँ पे चेंज कर दिए, हमें कुछ राइट से भी क्रॉप करना है, चलिए हमने इतनी वैल्यूज़ बढ़ा दी। ठीक है, हमें उसकी कुछ हाइट तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे इमेज की साइज़ है, विड्थ इतनी है। ठीक है, हम इसमें कुछ चेंजेस ला देते हैं, हम इसको कर देते हैं, नहीं नहीं बढ़ा देते हैं हम थोड़ा सा इसे, हमने ले लिया थर्टी नाइन। ठीक, अब हम इसे ओके कर देते हैं तो हमारी कुछ इमेज और बड़ी हो गई। तो इस तरीके से हम इमेज को क्रॉप या और छोटा जो भी हम चाहें वो कर सकते हैं। क्रॉपिंग्स में आप इन्हेंस भी कर सकते हो, बड़ा भी छोटा भी कर सकते हो। तो ये आपकी इमेज देख रहे हैं, आपका यहाँ पे साइज़ था पहले, अब आपकी इमेज छोटी क्रॉप होकर के इतना साइज़ इधर से कट गया इसका और इतना इधर से कट गया, तो ये इसकी विड्थ यहाँ से कम हो गई। तो you can crop your images. अब जैसे बेटा आपने कुछ टेक्स्ट लिखा हो और आपको उसके बीच में इमेज एडिट करनी है, ठीक है, तब भी आप वैसे ही जाओगे, ऑप्शन तो सारे वही हैं, पिक्चर्स में जाओगे, फ्रॉम फाइल में जाओगे, अब आपकी फ़ाइल में जो भी इमेज है आप उसे चूज़ कर लोगे अपने अकॉर्डिंगली। अब फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने ये इमेज चूज़ कर ली, अब मैं इसे ओपन करूँगी यहाँ पे, ठीक है, तो ये आपके स्क्रीन पे यहाँ पे ओपन हो गई। अब आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, आप उसको लेफ़्ट राइट या उसको टेक्स्ट के ऊपर दिखना है, जो भी है आप उसको आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे इमेज कितनी अजीब सी लग रही है। अब आप उसको एडजस्ट करोगे, एडजस्ट करने के लिए आप उसको ड्रैग कर सकते हो इमेज को, ठीक है, ये देखिए आपकी इमेज शिफ्ट होती रही यहाँ पे, ठीक। अब आप देख रहे हो कि आपका टेक्स्ट जो है नीचे वाला बहुत नीचे चला गया है, ठीक है। अब आप उसको ऊपर ला सकते हो अपने अकॉर्डिंग, अभी देखिए, अब ये सारे जो भी आपके फॉर्मेशन है चीज़ों के, वो आपके एकदम पर्टिकुलरली बन गए हैं अच्छे तरीके से। अब आप इसको, इसकी विड्थ एक्सटेंड करना चाहते हो तो आप ऐसे भी कर सकते हो। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं चाहिए कि आप ऐसे करो तो यहाँ बगल में आपके पास प्रॉपर्टीज़ भी आ रही हैं। प्रॉपर्टीज़ में आप विड्थ देख सकते हो 4.40 लिखी है, हाइट 1.80 लिखी है। आप इसको अपने हिसाब से भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। चलिए आपने इतना इतना कर दिया तो आप देख सकते हो उसी अकॉर्डिंग आपकी इमेज भी इस साइड बढ़ रही है, ठीक है, उसकी विड्थ बढ़ रही है। अभी आप हाइट में चेंजेस देखना चाहते हो, ये देखिए अभी मैं हाइट बढ़ाऊंगी, हाइट बढ़ रही है इसकी, ठीक है। आप देख रहे हो इमेजेस में भी फॉर्मेशन आ रहा है, देखिए इमेज भी आपकी हाइट बढ़ रही है इमेज की। तो आप अपने या तो ड्रैग एंड ड्रॉप के यूज़ से इस तरीके से आप कर सकते हैं, या तो आप यहाँ पे पोजीशनिंग कर सकते हो अपने रेशियोज़ आप उस पर अप्लाई करके। अब बेटा एक लास्ट चीज़ आपको ये भी सिखाई गई है इसमें कि आप पिक्चर पे जब क्लिक करोगे तो आपको एक यहाँ पे रैप का ऑप्शन मिलेगा। रैप आप जानते हो, रोल वगैरह खाते होगे, कबाब रोल वगैरह, तो आप रैप करके मिलता है, अंदर कबाब रहता है, ऊपर से पराठे से रैप रहता है, ठीक है। तो आप अपने टेक्स्ट को भी रैप कर सकते हो अपने इमेजेस के ऑल अराउंड, ठीक। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने चूज़ किया नो रैप, ठीक, तो ये देखिए मेरा यहाँ पे कुछ भी रैप ही नहीं हुआ, ठीक, मेरा टेक्स्ट यहाँ पे नीचे ही चला गया, और क्योंकि मैंने नो रैप पे किया, ठीक। अगर मैं जाऊँ फिर से रैप पे और मैं पेज रैप करूँ, ठीक है, तो ये देखिए फिर से हमारा डील्स विद IT ये नीचे यहाँ पे चला आया। फिर आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ रैप चाहिए, चलिए आप रैप में गए, आपने रैप थ्रू चूज़ किया। रैप थ्रू चूज़ करने के बाद आपका कंटेंट ऐसा आपको दिखेगा। So thank you for watching this video. Please do like and share and share with your friends also. Please subscribe to my channel Learnerbegyaan. Thank you students.